नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे youtube channel karma ayurveda में, जहां हम आपको हेल्थ से जुड़ी सारी जानकारियां देते हैं। अगर आप भी अपनी हेल्थ को लेके कंसर्न्ड है तो आज का video आपके लिए बहुत खास होने वाला है, इसलिए video के अंत तक हमारे साथ जुड़े रहें। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले channel सब्सक्राइब कर लें ताकि हेल्थ से जुड़ी हर तरह की लेटेस्ट video आप सबसे पहले देख पाएं। तो बिना किसी देरी के video शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि किडनी पेशेंट के लिए योग जरूरी क्यों है। क्या किडनी पेशेंट हर तरह के योग कर सकता है? किडनी पेशेंट के लिए चलना, तैरना, साइकिल चलाना अच्छा नहीं माना जाता और कई बार ये आपकी हेल्थ कंडीशंस पे डिपेंड करता है। ये बात तो आपने कई बार सुनी होगी, पर आज हम आपको इस लिस्ट में किडनी पेशेंट के लिए जो खास तीन योग है, लिस्ट में सबसे पहला नाम है Bhujangasana यानी कि Cobra pose, दूसरा है balasana यानी कि child pose, and last but not least Ustrasana यानी कि कैमल पोज के नाम से भी जाना जाता है। ये तीन आसन करने से पहले एक बार अपने हेल्थ एक्सपर्ट की सलाह जरूर ले लें और हमें कमेंट में जरूर बताएं कि इनमें से कौन सा आसन आपका फेवरेट है और आप हमसे योग से जुड़ी और कौन सी इंफॉर्मेशन चाहते हैं। karma ayurveda से जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। karma ayurveda ने अब तक डेढ़ लाख से अधिक मरीजों को ठीक किया है और आज वे बिना किसी परेशानी के अपना जीवन जी रहे हैं। अब हम आपसे नेक्स्ट video में नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और स्वस्थ रहें।